अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited, your journey from plot home. इस वीडियो में आपको मैं जो capital smart city में मैंने दो वीडियोस पहले बनाई हैं, जिसमें एक थी Executive Block के हवाले से वीडियो कि उनकी बैलेटिंग की पॉलिसी या कौन से मेम्बरान उसमें शामिल हो सकेंगे। एक वीडियो overseas central के हवाले से थी जो सोसाइटी का ऑफिशियल नोटिस है या जो अपकमिंग बैलेटिंग है maybe in two months or so. अब थर्ड कैटेगरी जो आती है वो आती है विलास की। मैं हारमनी पार्क के हवाले से एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा ताकि चीज़ें मिक्सअप ना हों। अब विला सोसाइटी ने जब लॉन्च किए थे अर्ली 2020 में, जब इन विलास के जो ओवरऑल छः साइजेस थे, पाँच मरला, सात मरला, दस मरला, एक कनाल और दो कनाल। अब ये छः साइजेस के विला थे, ये तीन स्टाइल्स में ऑफर किए गए थे, Georgian style, contemporary style and Mediterranean style. अब तीन स्टाइल के अगर विलास की बात करें तो इनकी बैलेटिंग के हवाले से सोसाइटी ने नोटिस में जिक्र तो किया था, जब ओवरऑल बैलेटिंग का नोटिस था उसमें जिक्र किया था कि इन विलास की बैलेटिंग फरवरी में की जाएगी, लेकिन उसके हवाले से कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं निकाला कि जिसमें बताया जाए बात कि कौन से मेम्बरान इन बैलेटिंग में शामिल हो सकते हैं। क्या तमाम मेम्बरान जिनमें विलास बाय किए हैं वो आज तक आज तक जिन मेम्बरान ने विलास बाय किए हैं क्या वो इस बैलेटिंग में शामिल हो सकते हैं, या कुछ स्पेसिफिक मेम्बरान हैं, जैसे overseas central के हवाले से एक पॉलिसी निकाली गई है कि 2018 से लेके 2021 तक, 4 दिसंबर 2021 तक जो मेम्बरान अपने ड्यूज़ क्लियर करेंगे वो इस बैलेटिंग में शामिल हो जाएंगे। ये प्लॉट्स की पॉलिसी है, कमर्शियल प्लॉट्स की भी यही पॉलिसी है। और साथ ही ऑफर दी गई है जिन्होंने कोविड पीरियड के दौरान from April to May booking करवाई वो भी इस बैलेटिंग में शामिल हो जाएंगे, और जिन मेम्बरान ने 40% या 50% से बुकिंग करवाई वो भी इस बैलेटिंग में शामिल हो जाएंगे। ये तो ओवरऑल रेजिडेंशियल प्लॉट और कमर्शियल प्लॉट की पॉलिसी के हवाले से है। अब विलास जिन लोगों ने बाय किए अर्ली 2020 से लेके अब तक, जिन्होंने अब तक इंस्टॉलमेंट्स अप टू डेट रखी, वो मेम्बरान या ओवरऑल जो विलास जिन जिस मेंबर ने बाय किया तो उसके लिए पॉलिसी में क्या डिटेल है ये सोसाइटी की तरफ से ऑफिशियली नोटिस नहीं आया अभी तक। But as per my knowledge, या मैं रियल एस्टेट में smart city के साथ काफ़ी टाइम से काम कर रहा हूँ, तो मेरे पास जो कह लें कि मेरे नॉलेज में काम बात आती है वो ये है कि सोसाइटी ये पॉलिसी रखेगी कि जो भी मेम्बरान जिन्होंने कोविड पीरियड के दौरान, कोविड पीरियड पीरियड जो था वो था अप्रैल से लेके सेवनटीन्थ मई तक, उस पीरियड के दौरान 20% से विलास की बुकिंग करवाई वो तो स्ट्रेट फॉरवर्ड साइड पे हो जाएंगे। उन विलास की बैलेटिंग में आने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि उन मेम्बरान को लोकेशन चूजिंग की ऑप्शन मिलेगी, सब्जेक्ट टू कि वो अपने प्लॉट विलास की रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट क्लियर करते हैं जो कि बनती हैं फोर्थ दिसंबर 2021 तक। ये तो वो मेम्बरान हो गए जो साइट पे, ख्वाह वो कोई भी साइज़ की बुकिंग हो, वो पाँच मरला की हो, वो सात मरला की हो, वो दस मरला की हो, वो एक कनाल की हो या दो कनाल की हो, किसी भी साइज़ की बुकिंग अगर आपने विलास में करवाई है और इस कोविड पीरियड के दौरान करवाई है तो आपको लोकेशन चूजिंग की प्रेफरेंस मिलती है। अब सेकंड मेम्बरान वो आते हैं जिन्होंने पाँच परसेंट डिस्काउंट लेने के लिए फिफ्टी परसेंट डाउन पेमेंट पे की, वो मेम्बरान, और कुछ मेम्बरान ऐसे भी होंगे जिन्होंने hundred percent lump sum amount pay कर दी एक ही गो में, उन मेम्बरान को भी लोकेशन चूजिंग के प्रेफरेंस मिलेगी as per the policy of capital smart city.
अब ये जो दो कैटेगरी मैंने आपको एक्सप्लेन की है, एक तो है फोर्टी फिफ्टी परसेंट वाले और दूसरी कैटेगरी जो बनती है वो बनती है ट्वेंटी परसेंट कोविड पीरियड के दौरान जो है, ये तो बैलेटिंग में शामिल ही नहीं होंगे। सोसाइटी मोस्ट प्रॉब्ली इनको जनवरी के फर्स्ट वीक या जब भी नोटिस निकालेगी, इन मेम्बरान को बुलाकर ये पूछा जाएगा कि आप कौन सी लोकेशन चाहते हैं। ये विलास की अच्छी बात ये है ना कि ये विलास में आपको जैसे overseas Central है, इसमें ऑन ग्राउंड अभी कुछ नहीं है, ऑन ग्राउंड कुछ नहीं है, तो आपको जो लोकेशन चूज़ करनी है वो सिर्फ मैप पे करनी है। विलास के बारे में अच्छी बात यह है कि आप जाके ऑन ग्राउंड पहले देख सकते हैं कि जो मैंने विला चूज़ कर रहा हूँ उसके सामने रोड कितने फीट का है, उससे पार्क कितने डिस्टेंस में। जैसे मैं अक्सर ब्लॉक बी के विलास का जिक्र करता हूँ एक कनाल के, तो मैं उस विला में चार साइड हाईलाइट करता हूँ, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ के, इसमें चारों साइड्स में क्या लोकेशंस हैं। तो आप उसमें ऑन ग्राउंड जाके विलास में आपको ये प्रेफरेंस मिलेगी, आपके पास ये गुड लक कह लें कि आप विलास की फॉर्म में आप पहले ऑन ग्राउंड जाके उन विलास की लोकेशन को वेरीफाई करेंगे कि लेट से जी आपको एक कॉर्नर विला पसंद है, उसके एक्स्ट्रा चार्जेस हैं बिसाइड that, but आप देख लेंगे कि आपके विला के आप जो घर बाय कर रहे हैं, जो आपने बाय किया हुआ है इनफैक्ट, उसके सामने रोड कितने फीट का है, नंबर वन। नंबर टू कि आप उस पर देख लेंगे उस घर का फेसिंग किस साइड है, यानी नॉर्थ फेस है, ईस्ट फेस है, सन फेस है, किस तरह फेस है। ये बड़ा मैटर करता है कंस्ट्रक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से। ये मैं किसी सेपरेट वीडियो में बता दूंगा, मैं थोड़ा सा यहाँ पे हाईलाइट करता हूँ क्योंकि जो सूरज की डायरेक्शन होती है और घर की फेस फेसिंग जो होती है ये बड़ी मैटर करती है कि सूरज की डायरेक्शन से अगर लेट्स से आप अपोजिट साइड पर लेते हैं तो आपको गर्मियों में भी एक्सट्रीम गर्मी फेस करनी पड़ती है और सर्दियों में भी एक्सट्रीम सर्दी फेस करनी पड़ती है, क्योंकि वो घर में वेंटिलेशन के अलावा हीट का जो फ्लो होता है, जो कुदरत की तरफ से सब जितने भी दुनिया में लोग आए हैं अब तक, उनको जो एक ज़रिया मिला वो सूरज है। तो सूरज से आपकी घर की डायरेक्शन जो होती है, फेसिंग होती है, वो बड़ी मैटर करती है। तो ऑन ग्राउंड जाके लोकेशन चूज़ करेंगे मेम्बरान, वो इस चीज़ पे भी पॉइंट किसी भी एक्सपर्ट को साथ लेके जा सकते हैं, उससे ये बात डिस्कस कर सकते हैं कि मुझे जो विला मैं चूज़ कर रहा हूँ इसकी डायरेक्शन कौन सी साइड पे है। नंबर थ्री कि एक कॉर्नर है, पार्क फेस है, मेन रोड है, ये मैंने पहले बता दिया आपको। तो आपको लोकेशन चूजिंग में ये बहुत अच्छा एडवांटेज मिल जाएगा जिन मेम्बरान ने ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट देकर अपने विला को लोकेशन चूजिंग के तहत बुक किया, नंबर वन। नंबर टू, वो मेम्बरान जिन्होंने फिफ्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट या हंड्रेड परसेंट दे के अपने विलास को बुक किया, तो उनको ये लोकेशन चूजिंग की प्रेफरेंस जो है मिल जाएगी। अब आते हैं पॉइंट नंबर टू पे, उन मेम्बरान का क्या कि जिन्होंने विलास के लिए ट्वेंटी परसेंट कोविड पीरियड के दौरान जो अप्रैल से लेके सेवनटीन्थ मई ट्वेंटी ट्वेंटी था उसमें विलास की बुकिंग नहीं की, उन मेम्बरान के बारे में क्या जिनके पास इतना फंड्स या इतने उनके पास इस वक्त नहीं थी पैसे कि उन्होंने फिफ्टी परसेंट डाउन पेमेंट दी या हंड्रेड परसेंट डाउन डाउन पेमेंट दी अपना विला बुक करने के लिए, तो उन मेम्बरान के लिए क्या पॉलिसी है। अब जो भी मेम्बरान बाकी बचते हैं, जो लेफ्ट ओवर मेम्बरान है जिन्होंने टेन परसेंट से बुकिंग की, एक महीने बाद कंफर्मेशन और उसके बाद रेगुलर इंस्टॉलमेंट्स पे की, उन मेम्बरान के लिए ये पॉलिसी होगी कि उन मेम्बरान को जनरल बैलेटिंग में डाला जाएगा। वो जनरल बैलेटिंग कौन सी होगी? वो होगी लेफ्ट ओवर लोकेशन की, यानी कि पहले जनवरी में लेट सपोज कि बैलेटिंग है इन फरवरी twenty twenty, twenty twenty two sorry, February twenty two में अगर बैलेटिंग है तो जनवरी में जो मेम्बरान अपनी लोकेशन चूज़ कर लेंगे, यानी कि जो अच्छी लोकेशंस होंगी डेफिनेटली मेरे, मेरे क्लाइंटेज है तो मैं तो उनकी पहले मैंने ऑलरेडी मार्क की हुई लोकेशंस कि मैंने ये लोकेशन को चूज़ करवानी है। द रीज़न मैंने आपको पहले स्टार्ट में बताया कि मैंने बहुत सारे पॉइंट ऑलरेडी राइट डाउन किए हुए हैं कि प्लॉट जो विलाज है उनकी लोकेशन कैसी हो, वो मेन रोड से कितने एक्सेस पे हो, पार्क से कितने एक्सेस पे हो, उनकी फेसिंग किस साइड पे हो, कॉर्नर हो, पार्क फेस हो, मेन रोड हो, तो ये तमाम चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं। स्कूल से डिस्टेंस, कमर्शियल मार्केट से डिस्टेंस, कमर्शियल बिल्डिंग से डिस्टेंस। सम टाइम विलाज ऐसे बने, जैसे बी ब्लॉक में कनाल के विलाज हैं, वो ऐसे भी हैं जो कमर्शियल के बिल्कुल सामने हैं, यानी कि जो एक Lakeview Heights का प्लाजा बन रहा है उसके बिल्कुल सामने जो विलाज हैं, तो उस लोकेशन को चूज़ करने की सेंस मैं इस वीडियो में जिक्र नहीं करता, ये आ, मेरे मेम्बरान क्लाइंट्स की प्राइवेट टॉक है। तो जो विला की लोकेशन है, जो उसमें लेफ्ट ओवर लोकेशन होगी, उन मेम्बरान को इन जनरल बैलेटिंग में डाल दिया जाएगा। अब जनरल बैलेटिंग कैसे होगी कि जिन मेम्बरान ने भी अपनी विलास की बुकिंग से लेके अपनी पहले बुकिंग टेन परसेंट, फिर कन्फर्मेशन टेन परसेंट, उसके बाद से अपनी रेगुलर इंस्टॉलमेंट्स पे की या नहीं भी पे की और ट्वेंटी परसेंट पे है या टेन परसेंट पे है, वो फोर्थ दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक अपनी सारी इंस्टॉलमेंट्स क्लियर करके इस बैलेटिंग का हिस्सा बन सकते हैं। मेरा ये ख्याल है, मेरी ज़ाती राय है कि सोसाइटी यही वाली पॉलिसी जो overseas Central की आई है, क्योंकि बताया गया था कि overseas central, harmony park east और इसके अलावा जो तीसरा ब्लॉक बताया गया था वो बताया गया था विलास के बारे में। ये विलास की आ, की बैलेटिंग इनकी फरवरी में है। दो ब्लॉक्स ऐसे थे जिनकी मई में बैलेटिंग थी, एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट और इसके अलावा ओवरसीज़ प्राइम डिस्ट्रिक्ट जो है इनकी बैलेटिंग जो थी वो है मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू में। But as per all our scenario ये तीन ब्लॉक्स जो हैं इनकी बैलेटिंग अभी फरवरी में हो जाएगी। अब देखते हैं सोसाइटी इस कमिटमेंट का किस हद तक फुलफिल करती है। एक सेंट्रल की बैलेटिंग तो कंफर्म है कि वो फरवरी में हो रही है, विलास की मोस्ट प्रोबेबली साथ ही हो जाएगी और ओवरसीज़ जो ईस्ट हार्मनी पार्क है जो साढ़े तीन मरला प्लॉट्स प्लस जो पाँच मरला अपार्टमेंट, साढ़े तीन मरला अपार्टमेंट और इसके बारे में जो ढाई मरला कमर्शियल प्लॉट्स हैं, इसके बारे में सेपरेट वीडियो बना दूंगा। बट ये विलास की स्पेसिफिक वीडियो थी क्योंकि मैं जिस बारे में जब मैंने वीडियो बनाई थी overseas Central की, तब भी बहुत सारे लोगों ने कॉल्स की थी। सेकेंडली जब मैंने अभी एक रिसेंटली वीडियो बनाई है, कल आ, कल वीडियो पोस्ट की थी मैंने उस हवाले से एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट टू के हवाले से, बहुत सारे मेम्बरान ने तब भी कॉल की थी। तो मैं ये उनकी क्यूरीज क्लियर करने के लिए बात ये वीडियो वीडियो बना रहा हूँ ताकि उनको एक आइडिया मिल जाए कि उनके विलास जो होंगे वो कौन सी वाली लोकेशन पर आएंगे, उनकी बैलेटिंग क्या होगी, पॉलिसी क्या होगी। अब मेरा एक पर्सनल, मैं हर वीडियो के एंड पे एक पर्सनल कमेंट करता हूँ कि मेरे ख्याल में जिन मेम्बरान ने बुकिंग करवाई है स्टार्ट में विलास की टेन परसेंट से या जिस भी अमाउंट से बुकिंग करवाई है, जो कोविड पीरियड के दौरान बुकिंग नहीं करवा सके या जो मेम्बरान जिन्होंने फिफ्टी परसेंट या फोर्टी परसेंट या सिक्स हंड्रेड परसेंट दे के बुकिंग नहीं करवाई, फंड्स इतने नहीं थे, उन मेम्बरान जिन मेम्बरान ने टेन परसेंट से बुकिंग करवाई है और अपनी इंस्टॉलमेंट सारी अपडेट रखी हैं। अपडेट रखने से मुराद ये है कि उन्होंने कोई भी इंस्टॉलमेंट अपनी मिस नहीं की, ड्यूरिंग कोविड पीरियड के दौरान भी अपनी इंस्टॉलमेंट्स पे की, यानी कि जो दो साल का दुनिया पूरी ने एक बहुत बड़ा टफ टाइम फेस किया उसके दौरान भी अपनी इंस्टॉलमेंट्स अगर क्लियर की हैं तो मेरी ज़ाती राय है, सोसाइटी इससे डिसएग्री कर सकती है, पहले भी करती है बहुत सारे पॉइंट्स में, तो इससे मैनेजमेंट से मेरी ज़ाती रिक्वेस्ट है जो अगर ये वीडियो देख रहे हैं मैनेजमेंट के अफराद, कि उन मेम्बरान को भी इस पॉलिसी में शामिल किया जाए कि उनको भी लोकेशन चूजिंग की प्रेफरेंस दी जाए, क्योंकि उन्होंने बुकिंग बेशक टेन परसेंट से की है लेकिन उनके ओवरऑल जो फंड्स हैं वो बाकियों से निस्बत जो हैं वो ज़्यादा बन जाते हैं या उसके बराबर ही बन जाते हैं, बट उन्होंने रेगुलर पे किया है। मैं उन मेम्बरान की बात कर रहा हूँ जिन्होंने सिर्फ रेगुलर इंस्टॉलमेंट्स पे की हैं, उनकी कोई इंस्टॉलमेंट्स में डिले नहीं आया। मैं उन मेम्बरान के बारे में बिल्कुल नहीं कह रहा जिन्होंने टेन परसेंट दे के या ट्वेंटी परसेंट दे के उसके बाद वो तकिए के नीचे रख के फाइल्स हो गए हैं कि उसके बाद उन्होंने उस फाइल को मुड़ कर देखा कि प्लॉट का या विला का क्या होगा, जब बन जाएगा तब उसको ब्लॉक भी हो गया है तो यार अनब्लॉक करवा लेंगे। जैसे हमारे बहुत सारे मेरी फ्रेटर्निटी के लोग जो हैं वो कहते हैं सर कोई बात नहीं, ट्वेंटी परसेंट ब्लॉक भी होगी तो मैं अनब्लॉक करवा दूंगा आपको बाद में। तो वो वाला केस नहीं है उन मेम्बरान के लिए नहीं, बट मेरी ज़ाती रिक्वेस्ट है सोसाइटी से, अगर सोसाइटी मैनेजमेंट ये देख रही है कि इन दो स्पेसिफिकली इस केस पे कि जिन्होंने बुकिंग की है और सारी इंस्टॉलमेंट्स अपडेट रखी हैं उन पे ख़ास नज़रसानी अपील की जाए, जो बैलेटिंग का जब भी लेटर निकालें कि उन मेम्बरान को भी लोकेशन चूजिंग की प्रेफरेंस दें कि उन्होंने सोसाइटी में इतनी रेगुलर इंस्टॉलमेंट पे, पे की और इतनी रेगुलर इन्वेस्टमेंट को अपनी जारी रखा। So viewers this was it from today. अगर आपको smart city में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share. और अगर आपको किसी भी प्रोजेक्ट में smart city के, capital smart city में सेंट्रल ब्लॉक के, लाहौर smart city के हवाले से या विलास के हवाले से, हारमनी डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के हवाले से या किसी भी हवाले से आप कुछ चीज़ जानना चाहते हो तो हमारी कंपनी की वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W W dot Makaan solutions dot com और इस वेबसाइट पर आपको तमाम डिटेल्स मिल जाएंगी। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।